Hello guys, welcome back to my YouTube channel Pcs Darpan पे आपका स्वागत है। आज का सेशन जो देख रहे हैं Samany Gyan Darpan समसामयिकी वस्तुनिष्ठ प्रश्न है दोस्तों। इससे पहले मैंने पार्ट वन समा सार संग्रह करा दिया और पार्ट टू जो समसामयिकी सामान्य ज्ञान होता है यानी करंट अफेयर जिसमें नियुक्तियाँ, पुस्तकें ये सब था, उसको मैंने करा दिया है। और नेक्स्ट है दोस्तों समसामयिकी वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो दिसंबर 2022 का है, Samany Gyan Darpan. ठीक है दोस्तों, आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल लिंक दिया हुआ है यहाँ पे, नाम है प्रतियोगिता दर्पण 2022। ठीक है दोस्तों, इस नाम से आप सर्च करके आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ सकते हैं। नहीं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से भी आप जुड़ करके इसका PDF प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि नेक्स्ट आने वाला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ठीक है दोस्तों, तो आइए हम लोग इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। यह एक तरह से करंट अफेयर होती है, ठीक है, और ये बहुत ही महत्वपूर्ण रखती है और ये एमसीक्यू के रूप में होती है। इसमें चार ऑप्शन भी दिए रहते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग इस सेशन को। तो देख सकते हैं हम लोग आ चुके हैं फर्स्ट पेज जो है Samany Gyan Darpan का, जो दिसंबर 2022 का है। ठीक है दोस्तों, देख सकते हैं इसका फर्स्ट पेज जो है नोबेल प्राइज़ और हरमनप्रीत कौर जो एशिया वुमेन ट्रॉफी जीती हुई हैं उनका फोटो लगा हुआ है। दिसंबर 2022 यहाँ पे लिखा हुआ है, देख रहे हैं। ठीक है, तो इसमें आज हम लोग पढ़ेंगे या जो देख रहे हैं आपके सामने जो है दोस्तों समसामयिकी वस्तुनिष्ठ प्रश्न होता है। यह एक तरह से करंट अफेयर होता है। ठीक है, करंट अफेयर दोस्तों, करंट अफेयर बहुत ही महत्वपूर्ण रखता है किसी भी एग्जाम के लिए। तो आइए हम लोग इसे शुरू करते हैं, जिसमें पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है सेंट्रल विस्टा एवेन्यू का उद्घाटन कब किया है? कब किए हैं दोस्तों? तो किए हैं, राइट आंसर है ऑप्शन बी 8 सितंबर 2022 को किए हैं। इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट नोट बता दें दोस्तों कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है इंडिया गेट के सामने जो है सेंट्रल विस्टा एवेन्यू का उद्घाटन 8 सितंबर 2022 को किए। ठीक है, और अब राजपथ का जो है दोस्तों, जो है राजपथ जो है राजपथ की जगह जो है कर्तव्य पथ नाम से जाना जाएगा। ठीक है, उसे पहले राजपथ के नाम से जाना जाता था, अब उसे कर्तव्य पथ कहा जाएगा। ठीक है, और इसके साथ ही प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री ने जो है इंडिया गेट पर जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा का भी अनावरण किए हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नीति आयोग ने जो है आधारभूत अवसंरचना के क्षेत्र में भारत के किस जिला को जो है शीर्ष स्थान प्रदान किया गया है? तो किसको किया गया है दोस्तों? हरिद्वार को। ठीक है, राइट आंसर है ऑप्शन बी। नीति आयोग द्वारा जो है दोस्तों अगस्त, कब? अगस्त 2022 में जारी जो है जून 2022 की रैंकिंग में देश के जो है 112 गो आकांक्षी जिले में जो आधारभूत अवसंरचना के दृष्टिकोण से हरिद्वार जिला को जो है पहला स्थान प्राप्त हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का पहला जो है वानिकी विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तेलंगाना में स्थापित किया जाएगा। किस राज्य में किया जाएगा? तेलंगाना राज्य, ऑप्शन नंबर डी सही है। इसके बारे में बताएं दोस्तों कि यह जो है वैश्विक स्तर पर, पूरे विश्व स्तर पर जो है ऐसा विश्वविद्यालय रसिया के पास है, ठीक है, और उसके बाद चीन के पास है, और थर्ड नंबर पे आता है हमारा इंडिया, इसके पास है दोस्तों, ठीक है। सबसे पहले रूस, उसके बाद चीन, उसके बाद भारत का नंबर आ गया है दोस्तों कि वैश्विक स्तर पर ऐसे विश्वविद्यालय रूस और चीन के पास है और भारत में बनने वाला यह दुनिया का तीसरा वन विश्वविद्यालय होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है किस स्थान पर जो है भारत का पहला भूकंप संग्रहालय राष्ट्रों को समर्पित किया है, राष्ट्र को समर्पित किया है? तो राइट आंसर है ऑप्शन ए भुज, ठीक है दोस्तों। ये कहाँ पड़ता है? यह पड़ता है गुजरात में पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन कि देश का जो है सबसे बड़ा रबर डैम का निर्माण कहाँ किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन सी गया में किया गया है दोस्तों, बिहार राज्य में पड़ता है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार किए हैं इसका अनावरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से जो है कौन सा एक असत्य है? ठीक है दोस्तों, तो असत्य के लिए कौन सा है? तो देखिए भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत जो है आईएनएस विक्रांत है, बिल्कुल बिल्कुल सही है दोस्तों। शंघाई सहयोग संगठन जो है सीएसओ का बाईसवां क्षेत्रीय शिखर सम्मेलन जो है सितंबर 2022 में उज्बेकिस्तान के समरकंद में आयोजित हुआ, यह भी सही है। मानव विकास सूचकांक 2021 से 22 का जो है एक सौ इक्यानवेवां स्थान में से एक सौ बत्तीसवां स्थान पर था, ये बिल्कुल गलत है दोस्तों, ठीक है, क्योंकि एक सौ बत्तीसवें स्थान में जो है भारत का स्थान जो है दोस्तों एक सौ एक इकतीसवां रहा है, ठीक है, एक सौ इक्यानवे देशों में एक सौ इकतीसवां स्थान रहा है भारत का, एक सौ बत्तीसवां पर नहीं। तो इसका जो है असत्य हो जाएगा दोस्तों, राइट सी होगा इसका मतलब असत्य ये होगा कि एक सौ इक्यानवे देशों में एक सौ बत्तीस नहीं बल्कि एक सौ इकतीसवां स्थान है भारत का। और ग्रेट ब्रिटेन महारानी जो है एलिजाबेथ द्वितीय का आठ सितंबर 2022 को निधन हो गया, यह भी बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर होगा सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दासपुर जो है किस राज्य का गांव है जिसे भारत का पहला बायो विलेज घोषित किया गया है? किसका है दोस्तों? तो यह जो है त्रिपुरा का है, ठीक है, त्रिपुरा राज्य का है। दासपुर, दासपुरा जो है यह गांव जो है त्रिपुरा राज्य का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस दिन से जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पीएम श्री मतलब PM school for rising India नामक जो है नई पहल की घोषणा की है? तो राइट आंसर है इसका दोस्तों सात सितंबर 2022 को किए हैं, ठीक है। इसमें लगभग 14,500 स्कूलों को है दोस्तों पहली चरण में अपग्रेड किया जाएगा, 14,500 स्कूलों को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ल्ड डेयरी समिट का आयोजन जो है 12 से 15 सितंबर 2022 के बीच कहाँ पर आयोजित हुआ है? कहाँ पे हुआ है दोस्तों? नई दिल्ली में हुआ है। राइट आंसर है ऑप्शन बी इसका नई दिल्ली में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में जो है पहला केंद्र राज्य विज्ञान सम्मेलन जो है 2022 कहाँ आयोजित किया गया है? कहाँ पे किया गया है? अहमदाबाद में किया गया है दोस्तों, गुजरात में पड़ता है। ठीक है, यह किया गया है 10 से 11 सितंबर में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पहला होम्योपैथी जो है अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ संपन्न हुआ है? यह जो है दोस्तों दुबई में संपन्न हुआ है। राइट आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रोजर फेडरर जो है किस देश के जो है महान खिलाड़ी हैं जिन्होंने हाल ही में टेनिस जगत से संन्यास लिया है? तो किस देश के हैं दोस्तों? स्विट्जरलैंड के हैं। राइट आंसर है ऑप्शन बी। इन्होंने लगभग 20 जो है दोस्तों ओपन खिताब जीता हुआ है। ठीक है, ओपन ग्रैंड स्लैम जीते हुए हैं 20 और विलियम सेरेना जो है दोस्तों वो लगभग 23 खिताबें जीती हुई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस वर्ष जो है 2022 का, किस वर्ष जो है 2022 का साहित्य नोबेल पुरस्कार किसे जो है 2022 का साहित्य नोबेल पुरस्कार मिला है? तो किसे मिला है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी एनी एनोकस को मिला है। एनी एनोरकस राइट आंसर है ऑप्शन डी एनी एनोरकस को जो मिला है दोस्तों नोबेल प्राइज मिला है साहित्य का 2022 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ष 2022 के जो है स्वच्छता सर्वेक्षण में जो है कौन लगातार भारत का छठी बार जो है सबसे स्वच्छ शहर बना है? कौन सा है दोस्तों? इंदौर है, ठीक है, जो मध्य प्रदेश का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतिवर्ष जो है किस व्यक्ति के जन्म दिवस पर जो है दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है? किनके दिवस पे दोस्तों? महात्मा गांधी के जन्म जयंती पे मनाया जाता है अहिंसा, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में जो है किसे चिकित्सा के क्षेत्र में वर्ष 2022 का नोबेल पुरस्कार मिला है? किसे मिला है? स्वांते पावो को मिला है। राइट आंसर है ऑप्शन सी स्वांते पावो। ठीक है दोस्तों, यह स्वीडिश जो है वैज्ञानिक है, इनको मिला है, मतलब चिकित्सक है, इनको मिला है स्वांते पावो को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में जो है सिक्सटी एटवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में से किसे जो है सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला है? किसे मिला है दोस्तों? तो अपर्णा जो है बाल मुरली को मिला है, अपर्णा बाल मुरली। राइट आंसर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में जो है जारी वर्ष 2022 के जो है वैश्विक नवाचार सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान मिला है? कौन सा स्थान मिला है दोस्तों? चालीसवां स्थान मिला है। राइट आंसर है ऑप्शन बी और 2021 में दो था फोर्टी सिक्सवां स्थान था इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में जो है कौन शतरंज खिलाड़ी भारत के जो है सेवेंटी सिक्सवें जो है ग्रैंड मास्टर बने हैं? तो प्रणव आनंद बने हैं। राइट आंसर है ऑप्शन डी जो है दोस्तों, प्रणव आनंद जो है यह सेवेंटी सिक्सवें ग्रैंड मास्टर बने हैं शतरंज खिलाड़ी के। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतिवर्ष जो है पूरे भारत में 25 सितंबर को अंत्योदय दिवस किनकी जयंती पर मनाया जाता है? तो यह दोस्तों पंडित दीनदयाल उपाध्याय के जो है जयंती पर मनाया जाता है अंत्योदय दिवस। अंत्योदय का अर्थ ही होता है दोस्तों, अंत्योदय का अर्थ होता है उत्थान, जो गरीबी के लिए जो है गरीब, गरीबों और दलितों के हक के लिए हमेशा आवाज़ उठाया करते थे। यह एक राष्ट्रवादी नेता थे। ठीक है दोस्तों, 25 सितंबर को अंत्योदय दिवस इसलिए मनाया जाता है पंडित दीनदयाल उपाध्याय के जन्म दिवस पे। हाल ही में कौन जो है दोस्तों एक हज़ार करोड़ की संपत्ति के मालिक बनने वाले सबसे युवा भारतीय बने हैं? तो कौन है दोस्तों? कैवल्य वोहरा है। कौन है दोस्तों? कैवल्य वोहरा। राइट आंसर है ऑप्शन सी, जो इंडिया में जो है अमीरों के के लिस्ट में आए हैं दोस्तों। एक हज़ार करोड़ जो है संपत्ति के मालिक बनने वाले पहले भारतीय युवा बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतिवर्ष जो है सितंबर 2022 में अंतिम रविवार को मनाए जाने वाले अंतर्राष्ट्रीय बेटी दिवस जो है दोस्तों, इस बार किस तारीख को मनाया गया है? इस बार जो है दोस्तों 25 सितंबर को मनाया गया है। राइट आंसर है ऑप्शन सी इसका, ठीक है, 25 सितंबर को मनाया गया है। हाल ही में किस हॉकी इंडिया के जो है नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? किसे चुना गया है दोस्तों? तो राइट आंसर है ऑप्शन डी, दिलीप टिर्की को चुना गया है। ठीक है, हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष दिलीप टिर्की को चुना गया है। राइट आंसर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में जो है किसे वर्ष 2020 के लिए जो है यानी बावनवें दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया गया है? तो पहले ही बता चुके हैं दोस्तों, आशा पारेख को दिया गया है। राइट आंसर है ऑप्शन बी। इसमें है दोस्तों कि जो है 10 लाख की राशि दी जाती है। ठीक है, इसमें देखिए 10 लाख की राशि और एक कमल दी जाती है, एक स्वर्ण कमल दी जाती है, ठीक है, और एक सर्टिफिकेट दी जाती है जो राष्ट्रपति के द्वारा दी जाती है। ये सारी चीज़ें 10 लाख का कैश और एक कमल, स्वर्ण कमल दी जाती है और एक सर्टिफिकेट दी जाती है दादा साहब फाल्के पुरस्कार में आशा पारेख को दिया गया है 2020 का। नेक्स्ट है कि प्रतिवर्ष जो है विश्व जो है पर्यटन दिवस वर्ल्ड टूरिज्म डे कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है दोस्तों? 27 सितंबर को मनाया जाता है। राइट आंसर है ऑप्शन बी, वर्ल्ड पर्यटन जो है वर्ल्ड टूरिज्म डे 27 सितंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में जो है किस खेल में जो है संबंधित भारतीय खिलाड़ी झूलन गोस्वामी अंतर्राष्ट्रीय खेल से संन्यास ली हैं? तो कौन सी खेल से है दोस्तों? क्रिकेट से है, जो फास्ट बॉलर हैं भारतीय टीम के।
अब अंतर्राष्ट्रीय खेल से जो है वो संन्यास ले चुकी हैं, ठीक है। और कहाँ पे ली हैं दोस्तों? तो ये ली हैं इंग्लैंड के लॉर्ड्स के मैदान में ली हैं दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन व्यक्ति जो है हाल ही में भारत के दूसरे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी सीडीएस बने हैं? तो प्रथम सीडीएस कौन थे दोस्तों? प्रथम सीडीएस थे जनरल बिपिन रावत, ठीक है। और सेकंड कौन बने हैं दोस्तों? तो यह बने हैं general Anil Chauhan, lieutenant general Anil Chauhan बने हैं। राइट आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में जो है जॉर्जिया मेलोनी जो है किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री के रूप में चुनी गई है? किस देश की है दोस्तों? राइट आंसर है ऑप्शन सी, इटली की है, ठीक है। जॉर्जिया मेलोनी जो है पहली महिला बनी है प्रधानमंत्री इटली की। Right answer option C. Next question है कि हाल ही में जो है दोस्तों चंडीगढ़ हवाई अड्डे का नाम बदलकर किस स्वतंत्रता सेनानी के नाम पर रखा गया है? तो राइट आंसर है ऑप्शन सी, भगत सिंह के नाम पर रखा गया है दोस्तों। राइट आंसर है ऑप्शन सी, भगत सिंह के नाम पर रखा गया है, जो चंडीगढ़ हवाई अड्डे का नाम अब बदलकर भगत सिंह हवाई अड्डा नाम रख दिया गया है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि कौन जो है, कौन व्यक्ति हाल ही में भारत के नए अटॉर्नी जनरल नियुक्त किए गए हैं? तो कौन है दोस्तों? आर वेंकटरमनी, ठीक है। और यह किसका स्थान लिए हैं दोस्तों? तो यह जो है एस वेणुगोपाल के स्थान पे लिए हैं, ठीक है। आर वेंकटरमनी से पहले कौन थे? एस वेणुगोपाल थे। और अटॉर्नी जनरल का नियुक्ति कौन करता है दोस्तों? राष्ट्रपति करते हैं, ठीक है। कौन करता है? राष्ट्रपति करते हैं। आशा है वीडियो पसंद आया हो दोस्तों। फिर हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट में, जब तक के लिए धन्यवाद।